Hello friends and welcome back to my channel Bengali family in UAE, जहां मैं बात करती हूं UAE और ट्रैवल से रिलेटेड छोटी बड़ी खबरों की। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे मैं क्यों ऐसा बोल रही हूं कि Dubai में जॉब मिलना अब बहुत कठिन हो गया है। क्या है इसका रीज़न, इस वीडियो में डिटेल में बताने की कोशिश करूंगी। आप सबसे रिक्वेस्ट है वीडियो को एंड तक के देखिएगा ताकि पूरा अपडेट आप सबको पता चल सके। तो दोस्तों UAE का जो पॉजिटिव तरफ है वो अगर हम डिस्कस करते हैं कि जॉब मार्केट बहुत अच्छा है, बहुत अपॉर्चुनिटीज़ हैं, आपको काम आता है तो आप कर सकते हैं, काम आना चाहिए। तो उसका जो नेगेटिव साइड है ना वो भी हमें डिस्कस करना बहुत ज़रूरी है। तो इस समय पे जो हो गया है, पहले क्या होता था, आप अपने होम कंट्री से भी इंटरव्यूज़ वगैरह दे सकते थे, अप्लाई करते थे, यहाँ के जो जॉब पोर्टल्स है उसके थ्रू आपको जॉब मिल जाती थी। लेकिन अब ऐसा नहीं है, अब बहुत बहुत ज़्यादा कठिन हो गया है Dubai में जॉब मिलना। ठीक है, तो ये मैं नेगेटिव वीडियो इसलिए बना रही हूँ ताकि जो सच्चाई है वो भी आप सब तक पहुँच सके कि यहाँ पे चल क्या रहा है। अभी जो सिस्टम आ गया आपको पता है एआई सिस्टम, तो ये जो है जॉब पोर्टल्स पे भी इसको इंक्लूड कर दिया गया है, यानी कि आपका सीवी तभी सेलेक्ट किया जाएगा जब उसके कीवर्ड्स उसके जॉब रोल से मिलेंगे। इसलिए एआई सिस्टम में क्या है, कौन सी कीबोर्ड की कीवर्ड्स है, ये सारी चीज़ें आपको अपने सीवी में रखनी होगी। अगर आपके सीवी में वो कीवर्ड्स हैं तभी आपका जो सीवी है वो शॉर्टलिस्टेड किया जाएगा कंपनी के तरफ से। इसीलिए बहुत लोग बोलते हैं कि ये जो इंडीड है, गल्फ जॉब्स है, यहाँ से हमें कोई रेस्पॉन्स नहीं मिलता है। तो इसका कारण यही है, रेस्पॉन्स इसलिए नहीं मिलता है क्योंकि आपका सीवी सही नहीं है। जो कीवर्ड्स हैं जो कंपनी को चाहिए होते हैं जिस जॉब रोल के बारे में, तो वो लोग जो कीवर्ड्स डालते हैं और आपकी सीवी के कीवर्ड्स मैच नहीं करते हैं, इसलिए आपका सीवी शॉर्टलिस्ट ही नहीं होता है। इसलिए बहुत ज़्यादा कठिनाई हो गई है। तो अभी आपको अपना सीवी ज़रूर से अपडेट करना है जो कि एआई सिस्टम के अंदर आना चाहिए। नॉर्मल सीवी नहीं, अगर आप रिज्यूमे भी बना रहे हैं या सीवी बना रहे हैं, सारी चीज़ें कीवर्ड्स के थ्रू बनाइए। ठीक है, कैसे बनाना है अगर आप लोग कमेंट्स करेंगे, ज़्यादा कमेंट्स आएगा तो उसका डिटेल वीडियो मैं बताऊंगी आपको कि कैसे सीवी बनाना है, कैसे कीवर्ड्स आपको इंक्लूड करना है सीवी में ताकि आपका सीवी जो है वो सेलेक्ट हो जाए। तो इसीलिए ना बहुत ज़्यादा कठिनाई हो रही है लोगों को। पहले क्या होता था, अपने होम कंट्री में बैठे बैठे भी हम जॉब अप्लाई करते थे, शॉर्ट लिस्ट भी होते थे, इंटरव्यूज़ भी होते थे, आते भी थे लोग यहाँ पे। लेकिन अब ऐसा बहुत कम हो रहा है, बहुत रेयर हो रहा है। जिनको इस बारे में पता है उन्हीं लोग आ रहे हैं और उन्हीं लोगों को जॉब्स मिल रही है, लेकिन जिनको नहीं पता है उनको बड़ी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है। तो इस चीज़ का ध्यान रखें, अपने सीवी को अपडेट कीजिए आप लोग। यहाँ आने के बाद भी अगर आप लोग सीवीज फॉरवर्ड करते हैं ना, ईमेल करते हैं करते हैं तो वो भी उसके अंतर्गत आ गए हैं। ऐसा है, कीवर्ड जब तक मैच नहीं करेगा आपका सीवी जो है वो शॉर्टलिस्ट नहीं किया जाएगा।
आप वॉक इन इंटरव्यूज जाते हैं बोल के या किसी कॉन्टैक्ट के थ्रू जॉब्स लेते हैं, वो अलग बात है, लेकिन ये सीवी सेलेक्ट होके उसके बाद वाला प्रोसीजर होना, उसके लिए बड़ी कठिनाई इस समय पे हो रही है। इसका मेन रीज़न यही है, तो इस चीज़ को ज़रूर से आप सब अपडेट कर लीजिए। तो गाइज आई होप ये वीडियो आप सबके लिए हेल्पफुल रही होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.